वेल्कुम तो अपर चैनल फिजिक्स भाई आईटियंस हम लोग डिसक्स करने हैं जिए दिजिटल तो अनलोग कनवर्टर का रिजुशन क्या होता है इसको समझने से पहले हम इसको डिफाइन करते हैं कि रिजुशन का मतलब क्या है कि रिजुशन का मतलब है कि हम कितना minimum input रखें जिसको वो resolve करके हमें output voltage दे सके मतलब कितना digital input minimum रखा जाए जिसकी corresponding आपको output analog voltage मिल सकता हो means कि यह जिए digital to analog converter है इसका कितना minimum analog output आपको मिलेगा अब यह कैसे निकलता है इसको हम डिफाइन करते है जिसके resolution मतलब step size होता है जैसे कि माल लीजे मैं 4 bit digital to analog converter की बात करता हूं तो 4 bit में 0,0,0,0 से लेके 111 तक आपका जा सकता है माल लीजे आपकी reference volt is 15 volt है तो इसमें total जो आपके steps होंगे आप calculate का सकते हैं कि यहां से 1st step, 2nd step, 3rd step, 4th step इस तरीके से 0, 0 0 0,0, 1,0,0,0,0,0,0,1…. इस steps शेते सहे साहँ जएके आपका last I1 1 1 1 तो बेसिकली यहां आपका amp shots 있습니다Now your Neuros computer system system भूता है तो उसमने जो number of levels होते ही जैसे कि वbokता है मैं how levels हो जाते है फुम ठाबर2 पवाडthe and theánp供ό नमबर of steps you trace करने हैं तो इस टेप एक कम होता है तो यह जाए का 2 to the power n minus 1 तो number of steps निकालने का तरीका हुजा है 2 to the power n minus 1 अगर हम resolution निकालना चाहते हैं या फिर step size find करना चाहते हैं तो इसका मतलब है कि यह इतना maximum output दे सकता है और divided by कितने steps है कि हर step की कितनी value है हर step कितना resolve करता है analog output को वही हम देख मैं तो हम इसे रिख सकते हैं resolution या फिर step size equals to V reference divided by total number of steps इसको आप यह भी रिख सकते है full scale voltage मतलब total output maximum कितना voltage हो सकता है divided by number of steps कितना है इसको आप चाहिए चाहिए रिख सकते है V full scale divided by steps और यहीं पे हम एक और term define करते है जिसे कहता है percentage resolution और यह होता है 1 by 2n-1 multiplied by 100 2n-1 मतलब number of steps है तो 100 को वहता number of steps से divided करतेंगे तो आपका percentage resolution आ जाता है तो यह थो था basic पूरा resolution के बारे में अब हम एक question discuss करें इसी topic से लेटर तो देखिए एक आपको 8 bit digital to analog converter दिया गया है जिसका step size 15 mili volt step size मतलब 2 to the power n-1 आपको number of steps होते है और step size मतलब यह जो voltage है यह आपको दिया हुआ है कि इतने step से कितना analog output आ सकता है क्योंकि 15 volt है कि मतलब 15 mili volt minimum output के corresponding work कर सकता है अब हमारा काम में हमें निकालना है full scale voltage क्या होगी और percentage resolution क्या होगा तो सबसे पहले हम उतना formula यूज करेंगे जो step size है होता है full scale voltage upon the total number of steps जिससे आप लेख सकते है full scale voltage divided by number of steps और आपको full scale voltage ही complete करना है full scale voltage जाएगा आपका step size 2 to the power n minus 1 10 आपका 8 दिया हुआ है तो जब आप 2 की पावर 8 माइनस अनता रहेंगे तो यह 255 आपका step size आपको 15 mili volt दिया हुआ है जिसे आप कैसे क्ते है 15 10 to the power minus 3 तो आपका full scale voltage जाएगा 3.825 volt इसका मतलब यह जो 8 bit digital to anular converter है इसके corresponding जो maximum output voltage आपको मिल सकता है वो होगा 3.825 volt अब दूसरा question आपसे बूचा गया है कि इसी का percentage resolution क्या होगा तो percentage resolution के लिए हम simply क्या करेंगे 100 को 2 to the power n-1 से divide कर देंगे एन आपका 8 है तो आपमें लिखा 100 divided by 2.255 जो value होगी आपकी 0.39% तो यह इसका resolution हो जाएगा तो इस तरीक से हम आसानी से resolution based question जो की digital to anular converter से काफी कुछे जाते हैं आप स्वाल कर सकते हैं आज के लिए इतना ही था Thank you इस वीडियो को like कीजी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी Thank you Hello friends Welcome to our channel Physics by ITNs हम लोग digital to analog converters पढ़ रहे थे तो मैंने गाया था कि हमारा छोरी पार्ट पुरा खत्म हो चुबला है तो अभी हम कुछ questions डिसकस करेंके digital to analog converters से बिल दे और यह हमारा आसका digital to radar converter का last lecture होगा इसके बाद हम analog to digital converters की तरह आगे बढ़ेंगे सबसे पहले स्टाइब करते हैं पहला question है जिसमें हमें 3-bit register ladder लेडर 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 है वो converter दिया हुआ है जिसमें R की वेलू आपकी 10 klo ohm है आपकी reference voltage 8V दीगें आपसे पुछा गया है कि output voltage क्या होगा अगर हमारा digital input 1-1-1 है मतलब तीनों ही वेट आपकी high है 1-1-1 तो जैसा कि हम जानते हैं कि कि किसी भी digital to analog converter के लिए हमें अगर output voltage या फिर analog output निकालना है तो उसे हम लिख सकते हैं gain multiply resolution multiply by उसका decimal equivalent क्या है तो अगर हम 1-1-1 की बात करेंगे तो इसका decimal equivalent भाना हो जाएगा देखी इस वन के corresponding इस वन के corresponding 1 आएगा इस वन के corresponding 2 आएगा और इस वाले वन के corresponding 4 आजाएगा इसको आप 7 किया सकते हैं 4 plus 2 plus 1 दूसरा होता है resolution resolution जो कि हमने अभी डिसकस किया है resolution होता है V reference divided by 2 to the power N N हमारा 3 bit है तो इसलिए 2 की power 3 कर सकते है तो resolution हमारा जाएगा reference voltage 8 है 8 by 2 to the power 3 8 by 8 कर सकते हैं इसको फिर यहां पर होता है gain और gain होता है minus RF upon R R1 plus R2 जितने भी resistances लगे है input पर उन सब का summation यह हमारा inverting configuration है inverting configuration हमने का discuss किया है inverting configuration जब हम discuss करते है तो हमारा input लगता है यह negative terminal पर यह हमारा resistance माल लीजी R1 है यह माल लीजी feedback resistance RF है और यहां पर input लगा रहे है तो output voltage जो आती है minus RF by R1 होती है इस case में हमने 2 resistance लगे है एक 10 क्लों का और एक 20 क्लों का तो यह हम double distances का sum लिखाए है और अगर आपको output current लेकाना जैसर कि इस question में पूछा क्या है output current क्या होगी output current लेकिए इस branch में जो current है उसको output current कह सकते हैं यह हमारा voltage Vout है तो हम लिख सकते हैं Vout is supposed to minus I0 into Rf तो I0 मिकलना चाहेंगे तो हम V0 by Rf कर सकते हैं तो यह minus Rf अगर इदर आजाएगा तो यह हमारा output current की value देखा है सारी values हमें पता है तो हम लिखेंगे 1 upon 10 plus 20 K क्यों मतलब क्लों V reference 8 volt है 2 to the power 3 और यह हमारा जो digital decimal equivalent है digital का वो जाएगा 4 plus 2 plus 1 इसको simplify करेंगे तो आपका जो output current है वो जाएगा 0.2 milliamp तो किसी भी digital to analog converter जिसमें open use किया गया है तो उसका equivalent निकालने के लिए आप simply इस equation को याद रखिए कि जो output voltage है वो gain multiply resolution multiply by decimal equivalent कोई भी value दी जाएगा सबसे पहले तो उसका decimal equivalent इकाली है reservation का आपको standard formula पता है V references divided by 2 to the power N N मतलब इपनी bit का आपका digital to analog converter है फिर आपको gain निकालना पड़ेगा gain के लिए आपको देखना पड़ेगा कि जो open है उसका configuration कैसा है वो inverting है या non-inverting है उसी basis पर gain लिखेंगे फिर gain से आगे कि आपका जो भी process कुछी रही है output voltage या फिर output current आप calculate कर सकते है इसी तरीके basis पर एक दूसरा version है यहां पर diagram बनाके दिया गया है यह एक R to R ladder है जो कि देखिए हमारा input यहां पर देखिए कोई input नहीं है grounded है और यह सारे जो input है 1 1 1 यह सब हम ले पॉजिटिव टर्नल पर लगा रखें तो इसको मतलब यह एक non-inverting configuration है तो यहां पर जो हम gain लिखेंगे वो minus Rf by R1 मा लिखके हम लिखेंगे 1 plus Rf by R1 जैसा कि यह पहले भी डिसकस कर चुके है यह configuration मुछ है minus plus हमारा output voltage है वो positive terminal पर है यह हमारा resistance है R1 और यह हमारा T2 of resistance Rf है यह हमारा output voltage Vout है यह हमारा grounded है तो इस case में जो आपका gain आएगा Vout by being वो हमा 1 plus Rf by R1 यह हमारा non-inverting case यहां पर भी आपको output voltage calculate करने को बुला गया है यह 4-bit distance to run up convert है इसकी देखिए जो पहरी bit B0 है वो यहां पर होती है फिर B1 होता है फिर B2 होता है मतलब MSB यहां पर होता है अब देखिए जो voltage 1 पर होगी उसे तो हम 1 मानेंगे और जो voltage 0 पर होगी Grounded होगी Ground मतलब 0 और 1 मतलब हम reference voltage 1 मान के चल रहा है तो हम reference voltage 1 है तो हम 1 माने गए तो B0 हमारा 1 पर connected है B1 हमारा 1 पर connected है और B3 भी हमारा 1 पर connected है तो यह देखिए 1 है यह 1 है यह 1 है अब क्योंकि B2 grounded है तो उसलिए हम 0 मान रहा है तो basically जो हमारा digital input है पहले हम MSB को लिखते है फिर LSB को लिखते है तो digital input हो जाएगा 1011 तो 1011 हमारा digital input है जिससे हम binary में लिख रहे है इसका अगरा decimal equivalent देखेंगे तो वह जाएगा इसके लिए आप 8 लिखोगे यह 0 है यह 2 यह 1 तो 8 प्लस 0 प्लस 1 तो decimal जो इसका equivalent होगा 11 होजाएगा तो basically हमारा digital input है जाफर इसका decimal equivalent है 11 है तो हमें उसके corresponding output में analog voltage कितना आने वाला है वो पूछा गया है तो simple हमारा standard formula ही gain multiply resolution multiply decimal equivalent लेकिन इस case में gain आपको minus rf by r1 क्योंकि आपका non-inverting configuration है positive terminal पर आपने input लगाया लेकिन अगर question में कहा जाए कि inverting है non-inverting कैसा लेना है तो आप in general inverting configuration ही बानी है gain को लिखिए minus rf by r1 लेकिन अगर diagram ना के दिया गया है तो आपको कुस्से सौजना पढ़ेगा कि यह inverting है या non-inverting और क्योंकि हमारे सारे binary inputs positive terminal पर लगे हुए है तो यह हमारा by default ही non-inverting configuration हो जाएगा और हमें gain इतना पढ़ेगा 1 plus rf by r1 तो standard formula बस gain की जगे के में लिख दिया 1 plus rf by r1 इसकेस में हमारा 1 hold है तो हमें 1 रिखेंगे 2 to the power n n हमारी bits से वो 4 है वैसे देव भी रखा है और decimal equivalent अगी calculate किया 11 है साजी values आपको पता है put कर सकते हैं 1 plus rf आपका 7 है 7 by 1 2 to the power 4 multiply by 11 अब देखिए 7 plus 1 8 होता है 2 to the power 4 16 होता है तो उसे हम 8 by 16 1 by 2 कह सकते हैं 11 by 2 आजाएगा 5.5 volt होगा तो basically 1011 11 in decimal is equivalent to 5.5 in analog voltage तो इस तरीके से हम किसी भी digital to analog converter के options को deal कर सकते हैं तो हमें बस क्याना रखना है कि resolution कैसे निकालते है decimal equivalent कैसे निकालते है और gain कैसे निकालते है तीनों का multiply करते है आपको output voltage आजाएगी output current निकालना है तो फिर उसमें आप RF से divide करते हैं इस तरीके से हमने digital to analog converter के सारे lectures को कतम कर लिया है next lecture में हम लोग analog to digital converter के बारे में डिस्केस करें तब दर के लिए आप ये video देखी इसको फ्रेंड्स के साथ स्केर कीजिए और हमारे चैनलर को सब्सक्रेब कीजिए तरीके तरीके बारे चैनलर के लिए